नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेडिसिन मास्टर फार्मेसी। दोस्तों आज जो हम बात करेंगे banphool tel के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इसके आपको यूज़ बताएंगे और इसके एक्सटर्नल लगाने की डोज बताएंगे और इसकी फुल जानकारी हम आपको हिंदी में देंगे। तो इसी तरीके की दवाइयों की मेन जानकारी हिंदी में पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि जो हम न्यू वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं अब। तो दोस्तों आज जो हम कर रहे हैं banphool tel के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं आ, ये आयुर्वेदिक तेल होता है। इस पर यहाँ पे भी आप देख रहे हैं सफ़ा लिखा हुआ है। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों कि ये हर मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है और आयुर्वेदिक ये ऑयल होता है। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों इसकी जो मार्केट में एमआरपी होती है आपको मिल जाता है पच्चीस से तीस रुपये तक का ये आपको मार्केट में मिल जाता है। दोस्तों इसको जो मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, देखिए जैसे आप देख रहे हैं दरियापुर आ, आ, ये सोनीपुर सोनन बिहार आ, मतलब इसको मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। और ये ये ऑयल जो है सिर सर पे लगाने के लिए काफ़ी अच्छा है। इसके मैं फ़ायदे भी आपको बताऊंगा। तो ये हर मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो जाता है। इसमें काफ़ी सारा इंग्रेडिएंट यानी जड़ी बूटियाँ इसमें डाली गई हैं। अब मैं आपको इसका पहले इंग्रेडिएंट बता देता हूँ इसमें क्या क्या डला हुआ है दोस्तों। तो इसमें डला हुआ है तिल का ऑयल इसके अंदर डला हुआ है, कपूर इसके अंदर डला हुआ है, करफूल इसके अंदर डला हुआ है, वित्तिक वित्तिकी टमानसी लवंग चंदन इसके अंदर डला हुआ है और पुदीना इसके अंदर और मिंथॉल भी इसके अंदर पाया जाता है क्योंकि ठंडक पहुंचाने के लिए। चलिए अब मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि इसके यूज़ क्या कहाँ कहाँ लिए जाते हैं। तो देखिए सबसे पहली बात यह है कि ayurvedic oil है तो इसको एक्सटर्नल यूज़ करना होता है, सर पे लगाना होता है। तो देखिए ये सिर दर्द में काफ़ी अच्छा है, जैसे चक्कर आता है, सिर दर्द काफ़ी तेज़ होता है, तो अगर इसको लगाएंगे तो ये ठंडक आपके बालों में पहुँचाता है, सिर को जो दर्द होता है उसको दूर करता है। और तीसरा जो दोस्तों जैसे चक्कर आता है, मैंने आपको बताया सिर का जैसे चक्कर आता है, सिर में सिर घूमता घूमना लगता है, जैसे घूम रहा है चक्कर आ रहा है, उस टाइप में बहुत फ़ायदा देता है। और नाक से कभी कभी नक्सीर चल जाती है गर्मी की वजह से, तो उसमें भी ये बहुत फ़ायदा देता है रोकने के लिए। और जैसे दोस्तों गहरी नींद लाता है ये, मतलब किसी को नींद नहीं आती तो ये ठंडक पहुंचाता है सिर में, नींद भी इससे बहुत अच्छी आती है। और जो आंखों में जलन होती है गर्मी की वजह से, तो ये उसको भी दूर करता है। और जो डिप्रेशन में होती हैं जैसे लोग दोस्तों, तो उनकी ये डिप्रेशन भी थोड़ी थोड़ी दूर करता है। ज़्यादा नहीं मतलब कि कह देंगे टेंशन है तो ये टेंशन भगा देता है बिल्कुल, तो ये थोड़ी थोड़ी टेंशन दूर करने में मदद करता है। कि टेंशन का इलाज साइकेट्रिक डॉक्टर जी या कुछ मेडिसिन के द्वारा किया जाता है। बेहो बेहोशी होने से भी रोकता है, गर्मी की वजह से बेहोशी हो जाती है चक्कर की वजह से, तो उसको भी ये दूर करता है। और जैसे गर्मियों में खूब सारी लू चलती है गर्म गर्म मौसम की वजह से, उसमें भी ये बहुत ठंडक पहुंचाता है। यह शरीर और जोड़ों में जैसे दर्द होता है तो ये उसको भी दूर करता है। जैसे आप अगर लगाएंगे इसे या अलग से एक्सटर्नल में बॉडी पे लगाएंगे तो वहाँ पे भी ये काफ़ी फ़ायदा देता है।
और दोस्तों ये किसी के बाल झड़ते हैं, गंजापन होता है, तो ये उसे भी गंजापन को भी रोकता है, बाल झड़ने से रोकता है। और जैसे दोस्तों सिर में एलर्जी हो जाती है, दाने वाने निकलते हैं, तो ये उसको भी दूर करता है। मोच और मांसपेशियों में दर्द होता है उसको भी ये उससे भी दूर करता है, उससे भी राहत दिलाता है। सर में दांत में जैसे दर्द होता है उससे भी राहत दिलाता है। तो दोस्तों ये बालों के लिए काफ़ी अच्छा है, आपके बालों को भी मजबूत बनाता है, जड़ें मजबूत करता है, तो ये काफ़ी अच्छा ऑयल है। अब दोस्तों इसके कुछ एक्सटर्नल साइड इफेक्ट मैं बता देता हूँ। साइड इफेक्ट इसके एक्सटर्नल देखने को नहीं मिलते। अगर आपकी कहीं से त्वचा जली है तो आप वहाँ पे इसे बिल्कुल ना लगाएं, या सिर पे से जला है तो वहाँ पे भी ना लगाएं। अगर घाव गहरा है आपके ज़ख्म है तो वहाँ पे भी इस तेल का यूज़ ना करें, वरना आपको भारी साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों इसके कुछ सावधानी जो होती है, तो इसकी जो सावधानी होती है दोस्तों, इससे गर्भवती महिला जो होती है वो भी लगा सकती है, क्योंकि एक्सटर्नल यूज़ करना है, जो प्रेगनेंसी की तैयारी कर रही है वो भी लगा सकती है इसको। मतलब किसी भी तरीके की किसी को बीमारी है, सिर्फ एलर्जी एलर्जी की स्किन की बीमारी छोड़ के कोई भी बीमारी है, चर्म रोग वगैरह वगैरह, तो वो अपने डॉक्टर की सलाह से लगाएँ, अदरवाइज़ इसे एक्सटर्नल यूज़ कर सकते हैं banphool oil को। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, इसे आप अगर आप इसको सिर पे लगाते हैं तो जो इसकी जो जो खुशबू होती होती है जो आपके पास में भी बैठा है, क्योंकि इसमें गुलाब की खुशबू दोस्तों इसकी काफ़ी अच्छी होती है, तो आप अपने सिर पर लगाएंगे तो दूसरे को भी महसूस अच्छी खुशबू इसकी होगी। और मैं आप बता देता हूँ आपको इसे कब कब लगाना होता है। तो दोस्तों आपको इसे दिन में एक से दो बार आप लगा सकते हैं, लेकिन आपको जो लेडीज़ होती है वो दिन में एक ही बार नहाने के बाद में, शैम्पू से बाल धोने के बाद में अपने सर पे अप्लाई कर सकती है, लगा सकती है, और उससे मालिश करेंगे तो काफ़ी अच्छा आराम मिलेगा। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, ये अलग अलग एम आर पी में रेट में आपको मिल जाता है। सौ एम एल में, दो सौ एम एल में, तीन सौ एम एल में, पाँच सौ एम एल में ये आपको मिल जाता है तेल banphool. आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं, ऑफलाइन भी इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों ये ये आयुर्वेदिक यानी कि प्राचीन और आयुर्वेदिक विज्ञान द्वारा मतलब इसे बनाया गया है मिलके, यानी पुरानी जड़ी बूटियों से, जैसे पहले के लोग बनाते थे, तो ये जड़ी बूटियों से बना हुआ ऑयल है। इसमें कोई अंग्रेज़ी दवाई इसमें नहीं डाली गई है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा ये आपके बालों के लिए, सिर के लिए, सिर में चक्कर आता हो या सिर आपका घबराता हो या टेंशन होती हो आपको, डिप्रेशन होती हो, सिर में दर्द रहता हो बहुत ज़्यादा, तो या आपके बाल टूटते हो, तो आपको ये बहुत अच्छा फ़ायदा देने वाला ऑयल है banphool. तो दोस्तों अगर आपका कोई भी दवाइयों के बारे में सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, हम आपको हर दवाई की जानकारी हिंदी में देती हैं। तो दोस्तों इसी तरीके की दवाइयों की मेन जानकारी हिंदी में पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए, ताकि जो हम न्यू वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।